तो quadratic equation की आप फर्स्ट एक्सरसाइज को डिस्कस करेंगे। मैंने बताया था आपको फर्स्ट एक्सरसाइज में हम क्या पढ़ने वाले हैं, हम इक्वेशंस को पहचानेंगे कि ये quadratic equation है कि नहीं है, और दूसरा आपको स्टेटमेंट्स दी होंगी तो उससे आपने quadratic equation बनाना सीखनी है। मींस quadratic equation कैसे बना सकते हैं गिवन स्टेटमेंट से, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर पहला, इसका फर्स्ट पार्ट जो है उसको देखो, ये आपके पास x प्लस वन का whole square is equal to two x minus three. अब देखो इसको आपने पहले एक्सपेंड करना है, सिंप्लीफाई करना है, और फिर जो आपके पास लास्ट में जो इक्वेशन बनेगी उसको देखना है। अगर उसमें वेरिएबल की हाईएस्ट डिग्री मैक्सिमम पावर जो है वो अगर टू है तो वो क्वाड्रेटिक है, अगर नहीं है तो वो quadratic equation नहीं है, ठीक है। तो आ जाओ उसको सॉल्व करते हैं। ये a प्लस बी का होल स्क्वायर भी इस तरह से भी इसको सॉल्व कर सकते हो आप, इसको दो तरीके से सॉल्व कर सकते हो आप इजीली। देखो या तो a प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला लगा लो, या इसको कर लो x plus one into x plus one, थोड़ा सा मल्टीप्लाई कर लो इस तरह से। ये सिंपली a प्लस बी का होल स्क्वायर किसके बराबर हो सकता है, a square plus b square means x square plus one का square one plus two a b, a b two into x और वन, टू एक्स ही रहेगा, ठीक है। तो ये आपके पास ये खुल गया इज इक्वल टू, इसको टू से मल्टीप्लाई करो, टू एक्स माइनस सिक्स, ये आ गया आपके पास। अब एक्स वाले इकट्ठे कर लो, सारे इसी तरफ ले आओ, x square plus two x minus two x, ये टू एक्स इस तरफ आ गया, ये वाला, ये वाला, ये कांस्टेंट टर्म यहाँ पे लिखी प्लस वन और वो वाली भी इधर लाई तो plus six is equal to zero. इसी, इसी तरह से एक्सप्रेशन लिखते थे हम। एक्स स्क्वायर ये कैंसिल हो गया, plus two x minus two x, plus one plus six कितना हो गया, प्लस का सेवन is equal to zero. ये आपके पास एक quadratic equation है, क्योंकि यहाँ पे वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कितनी है, टू है। यहाँ पे आपको सिर्फ दो ही टर्म्स हैं, एक तो फर्स्ट टर्म है और एक कांस्टेंट टर्म है, मिडिल टर्म यहाँ पे मिसिंग है, मतलब मिडिल टर्म क्या आपकी जीरो है। तो ये इस फॉर्म में आ गई, x square plus b x की पावर जीरो बी एक्स की power one plus seven is equal to zero. ये वाली टर्म आपकी मिसिंग है यहाँ पे, मगर इसका आपको कोई फर्क नहीं है। यहाँ पे वेरिएबल की हाईएस्ट डिग्री कितनी है, टू है, तो ये quadratic equation है। मिडिल टर्म से कोई फर्क नहीं पड़ेगा एग्जिस्ट करती है कि नहीं करती, सिर्फ ये, ये चीज एग्जिस्ट करनी चाहिए। मैंने बताया था आपको ए एक्स स्क्वायर ए जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, ए जीरो के बराबर होएगा तो ये वाली वैल्यू जीरो हो जाएगी। और समझे? आ जाओ सेकंड वाला देखो, ठीक है। तो ये एक quadratic equation है। अब सेकंड वाला देख लेते हैं इसके साथ में। देखो सेकंड वाला है आपके पास x square minus two x Is equal to minus two into three minus x. इसको सॉल्व करो पहले, ये तो सॉल्व है, x square minus two x, इसको माइनस टू को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करना, कितना होगा माइनस का सिक्स और minus two into minus x plus का टू एक्स, ले आओ इस तरफ x square minus two x, इधर वाला भी इधर आएगा तो माइनस टू एक्स, ये प्लस का उस तरफ माइनस टू एक्स और माइनस सिक्स इस तरफ आके plus six is equal to zero, ये बच गया ना, आ गया x square minus four x plus six is equal to zero. तो ये भी एक quadratic equation है क्योंकि यहाँ पे वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कितनी है, टू है, उसके बाद मिडल वाली, इसके बाद कांस्टेंट टर्म और इज इक्वल टू जीरो के बराबर। This is also a quadratic equation. अब थर्ड वाले देखो, x minus two into x plus one is equal to x minus one into x plus three. अब इसको सॉल्व करना आपने, ठीक है। तो पहले इस x के साथ इसको पूरे को मल्टीप्लाई करोगे, फिर माइनस टू के साथ इसको पूरे को मल्टीप्लाई करोगे, इस तरह से खुलेगा ना ये, x into x plus one, फिर minus two into x plus one, इस तरह से खुलेगा। ये वाला भी ऐसे ही x प्लस थ्री, हाँ, x को x प्लस थ्री के साथ मल्टीप्लाई, फिर माइनस वन को माइनस वन से x प्लस थ्री से मल्टीप्लाई, ठीक है। ऐसे खोल दिया, कर लो इसका multiply, x square plus x minus two x minus two is equal to x square plus three x minus one into x, x minus का और माइनस थ्री, ये बन गया। आप इस तरफ ले आओ उनको, देखो एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर इस तरफ आएगा तो माइनस एक्स स्क्वायर, ये कट जाएंगे, तो ये आपको सीधे भी इधर से इधर काट सकते हो। तो जब हाईएस्ट डिग्री वाला ही कट गया तो ये quadratic equation नहीं आने वाली है, क्योंकि एक्स स्क्वायर जो है मतलब वेरिएबल की पावर टू वाला कट रहा है, मीन्स बाकी जितना मर्जी बच जाएगा, तो वो quadratic equation नहीं आने वाली है। तो इसको सॉल्व करोगे आप तो नहीं आएगी ये, ठीक है, कर लो इसको बच्चे। एक्स माइनस एक्स इस तरफ आया प्लस का एक्स, ठीक है, माइनस टू एक्स उस तरफ वाला minus three x minus two और उस तरफ वाला minus three minus two plus का थ्री। आप देखो x plus x two x minus two x, ये दोनों कट गए, पीछे क्या बचेगा minus three x minus two plus three plus one is equal to zero. यहाँ पे जीरो बचा था ना, तो ये नहीं आया, देखो quadratic equation नहीं आया, ठीक है।
ये वाला थर्ड जो है ये आपको quadratic equation नहीं है, तो आप सीधा लिख सकते हो it is not a quadratic equation. अब नेक्स्ट वाला पार्ट देखते हैं, फोर्थ पार्ट देखो इसका। फोर्थ पार्ट क्या है, x minus three into two x plus one is equal to x into x plus five, क्या आ जाएगा, ठीक है। आप इसको सॉल्व करो, x के साथ इन दोनों को मल्टीप्लाई, फिर माइनस थ्री के साथ इनको multiply, x into two x plus one के साथ मल्टीप्लाई, फिर माइनस थ्री को टू एक्स प्लस वन के साथ मल्टीप्लाई, इस तरह से खोलेंगे ना इसको, ठीक है। तो उसको x into x x square plus five x हो गया, यहाँ पे कर लो मल्टीप्लाई। अभी x into two x, two x का square plus one into x, x minus three into two x, six minus six x और minus three into plus one कितना आ गया, माइनस का three is equal to x square plus five x. Okay, चलो इस तरफ ले आओ उनको, टू एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर, ठीक है, टू वाले इकट्ठे कर लिए, फिर एक्स वाले देखो प्लस का एक्स माइनस सिक्स एक्स और उस तरफ फाइव का एक्स इस तरफ आ जाएगा, plus x minus six x minus five x, ठीक है, और माइनस थ्री इसी तरफ है, इज इक्वल टू ये जीरो बन जाएगा, ठीक है। अब इनको सेम सेम वाले को सॉल्व कर लेंगे, two x square minus x square बच जाएगा एक्स का स्क्वायर, ठीक है, plus x minus six x minus five x, minus six x minus five x हो गया माइनस इलेवन एक्स, तो प्लस एक्स कितना बन गया minus ten x, minus three is equal to zero. ये भी एक आपकी क्या बन गई, quadratic equation बन गई, क्योंकि यहाँ पे वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कितनी है, टू, ठीक है, ये भी है। अब फोर्थ फिफ्थ को देखो, फिफ्थ पार्ट क्या है आपको, two x minus one into x minus three is equal to x plus five into x minus one. Okay, करो सॉल्व, टू एक्स से मल्टीप्लाई इस दोनों को, टू एक्स को एक्स माइनस थ्री, फिर माइनस वन को एक्स माइनस थ्री, फिर इज इक्वल टू एक्स के साथ एक्स माइनस वन को, फिर प्लस फाइव को एक्स माइनस वन के साथ, ठीक है, करो उसको solve, two x into x, two x square, two x into minus three minus six x minus one into x minus x minus one into minus three plus का three is equal to x into x, x square, x into minus one minus x plus five x plus five minus one plus five into minus one कितना होगा? माइनस फाइव क्योंकि प्लस इंटू माइनस कितना रहता है? माइनस ठीक है, ये आ गया आपके पास। आप सॉल्व करो इस तरफ़ ले आओ। Two x square x square वाली इस तरह है, ये है। माइनस का एक्स स्क्वायर बन जाएगा इस तरफ़ जाके, ठीक है। अब minus six x minus x कितना बढ़ गया? Minus seven x minus seven x और उस तरफ़ है कोई एक्स वाला? ये है ये है। Minus x plus five x plus का फोर एक्स इस तरफ़ आएगा तो माइनस का फोर एक्स ठीक है? एक्स वाले हो गए थ्री कांस्टेंट टर्म उधर वाला भी आएगा प्लस थ्री और ए माइनस फाइव इस तरफ़ आएगा तो प्लस का five is equal to zero कर लो solve two x square minus x square कितना आ गया? X square minus seven x minus four x minus eleven x plus five three कितना आ गया? Eight is equal to zero ये भी एक quadratic equation है, ठीक है? फिफ्थ सिक्स्थ सिक्स्थ कहाँ है? एक्स स्क्वायर हाँ देखो x square plus three x plus one is equal to x minus two का होल स्क्वायर देखो, ये आपको देखने में लग सकती है ये क्वाड्रेटिक है, मगर नहीं, अभी ये सॉल्व करनी है, फिर देखना है कि इसका x की हाईएस्ट पावर टू जो है, ये वाली वैल्यू बच पाती है कि नहीं बच पाती है। देखते हैं। चलो, इसको सॉल्व करो, पहले इसको खोलो आप, a माइनस बी का होल स्क्वायर किसके बराबर होता है? A square plus b square minus two a b तो कर लो, a square plus b square, two two into four, two into two कितना होगा? Four, minus two a b, two x into two कितना हो गया? माइनस फोर एक्स। ओके, ये आ गया। ये देखो, x square plus three x plus one, x square के साथ एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, उड़ा ना, तो three x plus one is equal to four minus four x. तो इसको आप सॉल्व भी कर लोगे तब भी आपको क्या आ गया, एक्स स्क्वायर वाली उड़ गई ये टर्म, तो यहाँ पे ये quadratic equation नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि हाईएस्ट डिग्री इसकी एक्स की पावर वन आएगी, ठीक है। तो वैसे ही आपको सेवन्थ और एट्थ भी करनी है, सेवन और एट्थ जो है चलो उसको भी देख लेते हैं। अच्छा सेवन्थ पार्ट को देखते हैं। देखो सेवन्थ पार्ट में आपको दिया है x प्लस टू का whole cube is equal to two x into x square minus one. A plus b का होल क्यूब का फॉर्मूला लगेगा इधर, a plus b whole cube किसके बराबर होता है? देखो ए प्लस बी का होल क्यूब ये होता है a cube plus three a square b plus three A B square plus B cube ठीक है? A cube plus B cube का फार्मूला बस ए इसको मान लो बी इसको मान लो तो चलो। एक्स का cube three A square B plus three A कितना है? X square A square B B कितना है? टू टू भी मल्टीप्लाई होगा इसके साथ तो थ्री इंटू टू कितना हो जाएगा? सिक्स ठीक है? थ्री इंटू बी कितना हो जाएगा यहाँ पे? Three into two six six x square plus three A फिर बी का स्क्वायर बी का स्क्वायर कितना हो गया? Two two four into three twelve twelve x और plus B cube B cube कितना हो गया? Two two four two eight plus eight ठीक है? तो ये बन गया A cube plus three A square B plus three A B square plus B cube ठीक है? इज इक्वल टू इसको भी सॉल्व करो। Two x into x square कितना आ गया? Two x cube two x minus one into minus one कितना आ गया? माइनस टू एक्स ओके अब एक्स क्यूब वाले पहले इधर ले आओ। X cube minus two x cube फिर एक्स स्क्वायर वाले और कोई नहीं है। Plus six x square twelve x और माइनस टू एक्स इस तरफ़ आएगा plus twelve x plus two x plus eight is equal to zero देखो एक्स क्यूब और माइनस टू एक्स क्यूब कितना बन जाएगा? माइनस एक्स क्यूब तो यहाँ पे वेरिएबल की हाईएस्ट डिग्री कितनी आने वाली है? थ्री तो ये क्वाड्रेटिक क्या है? नहीं बनेगा। आगे वाला सॉल्व कर लेना। ठीक है? क्योंकि हाईएस्ट डिग्री कितनी आ गई? वेरिएबल की थ्री आ गई। तो ये क्वाड्रेटिक नहीं है। तो क्वाड्रेटिक के लिए क्या चाहिए? हाईएस्ट डिग्री टू तो यहाँ पे ये वाला था। तो इधर एक्स क्यूब आ गया तो ये नहीं होगा। ठीक है? अब देखते हैं सेवन्थ एट्थ पार्ट को देखते हैं। देखो एट्थ पार्ट में आपको दिया है x cube minus four x square minus x plus one is equal to x minus two का होल क्यूब। अब देखो, इधर आपको फार्मूला लगा ए माइनस बी का whole cube. A minus B का होल क्यूब लिख लेते हैं पहले। ए माइनस बी का होल क्यूब, ये हो जाएगा is equal to A cube minus three A square B plus three a b square minus b cube. ठीक है, तो इसको इस तरह से आपने एक्सपेंड करना है इसको। देखो ए कितना हो गया, एक्स है, तो आपके पास आ जाएगा इज इक्वल टू एक्स का cube minus three a square b minus three into a three x और टू बी कितना है आपके पास टू, तो कितना आ गया six minus six x square, okay, plus three a कितना है आपके पास एक्स और बी कितना है टू, तो टू टू ज़ फोर, क्योंकि बी का स्क्वायर चाहिए, टू का, टू का square four x into three, तो कितना बन गया ट्वेल्व, ट्वेल्व एक्स, और बी क्यूब कितना बन जाएगा टू टू ज़ फोर टू ज़ एट माइनस एट, ये बन गया आपके पास। तो यहाँ पे ये वाला लिख लो x cube minus four x square minus x plus one, यहाँ पे x cube x cube cancel होने वाला है, तो ये एक्स स्क्वायर तो आएगा आएगा, ठीक है, माइनस फोर एक्स स्क्वायर, उधर वाला सिक्स एक्स स्क्वायर इधर लाओ, plus six x square minus x twelve x minus x, उस वाला ट्वेल्व एक्स इस तरफ आया, minus twelve x plus one constant term यहाँ पे प्लस एट इस तरफ आ जाएगा जब इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। सिक्स माइनस फोर कितना आ गया two, two x square minus x minus twelve x minus thirteen x plus one plus eight plus nine is equal to zero बन गई ना quadratic equation, क्योंकि हाईएस्ट डिग्री कितनी आ गई यहाँ पे एक्स वेरिएबल की टू आ गई, ठीक है। तो इस तरह से अगर आपको दिए होंगे तो इस तरह से आपने फाइंड करनी है पहले कि ये quadratic equation है कि नहीं है। देखो अब नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड, सेकंड क्वेश्चन में हमें क्या करना है, हमें स्टेटमेंट्स दी हुई हैं तो वहां से आपको quadratic equation बनानी है। तो हमें ये चीज सीखनी है कि स्टेटमेंट से quadratic equation कैसे बना सकते हैं। देखो quadratic equation में प्रॉब्लम क्या है कि आपको एक ही वेरिएबल में दोनों चीजें लेट करनी होती है, जो भी चीज निकालनी है आपको वो एक ही वेरिएबल में लेट करोगे, ठीक है। लीनियर इक्वेशन में टू वेरिएबल में क्या करते थे, दो वेरिएबल लेट कर लेते थे, फिर अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन चलते थे, मगर यहाँ पे सिर्फ आपको एक ही वेरिएबल लेट करना है। तो देखते हैं इनको कैसे है। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन, इसका फर्स्ट पार्ट है आपको the area of a rectangular plot is five two eight metre square. तो एक rectangular plot लिया है इन्होंने, देखो rectangular plot इस तरह से होगा, अपोजिट साइड ये लेंथ होगी तो ये ब्रेड्थ होगी, ठीक है। तो इसमें length, the length of the plot is one more than the twice its breadth. We need to find the length and the breadth. हमें लेंथ और ब्रेड्थ निकालनी है और इन दोनों के बीच आपस में रिलेशनशिप दिया हुआ है।
अगर लेंथ आपकी एल है तो ब्रेड्थ कितनी होगी? इन टर्म्स ऑफ़ लेंथ आपको निकालनी है। या आपको ब्रेड्थ सेलेक्ट कर लो और लेंथ को निकालो इन टर्म्स ऑफ़ ब्रेड्थ उससे आपको क्या मिलेगा? देखो एरिया आपको दिया हुआ है। एरिया किसके बराबर होता है? लेंथ इंटू ब्रेड्थ अब अगर मैं लेंथ को भी एक वेरिएबल ऐड कर लूँ ब्रेड्थ को भी तो ये टू वेरिएबल बन जाएँगे। आपको सिर्फ़ एक वेरिएबल को लिखना है। तो मैं लेट कर लेता हूँ। जो ब्रेड्थ है आपकी, वो बी है। देन लेंथ किसके बराबर होगी? देखो लेंथ का रिलेशनशिप दिया है। The length of the plot is one more than the twice its breadth means अगर आप ब्रेड्थ को ट्वाइस कर लेते हो तो लेंथ उससे एक ज़्यादा है। मतलब ब्रेड्थ से ब्रेड्थ को ट्वाइस करोगे, फिर भी लेंथ का रिलेशन देखोगे तो लेंथ अभी एक ज़्यादा है तो इसमें एक और प्लस कर दो। तो ये दोनों बराबर होगी। तो लेंथ को इन टर्म्स ऑफ़ ब्रेड्थ लिख लिया हमने। इन दोनों में क्या हो गया? ब्रेड्थ आपकी बी होगी तो लेंथ कितनी होगी? टू बी प्लस वन ठीक है? तो एरिया किसके बराबर होगा? क्योंकि एरिया दिया हुआ है ना 528 तो एरिया किसके बराबर होगा? लेंथ इंटू ब्रेड्थ वो किसके बराबर है आपका? 528 तो लेंथ कितनी है आपकी? टू बी प्लस वन लिख सकते हैं ना टू बी प्लस वन और ब्रेड्थ कितनी है? B is equal to five two eight ठीक है? देखो, लिख लिया हमने एक ही वेरिएबल में से वेरिएबल इधर क्या है? सिर्फ़ बी ठीक है? तो करो इसको multiply b into two b two b square plus one b minus five two eight is equal to zero this is the quadratic equation for this statement ठीक है? बात समझे? हमने किया क्या? एक डायमेंशन को लेट कर लिया और दूसरी डायमेंशन को उस वेरिएबल की फॉर्म में लिखा। मतलब यहाँ पे हमने ब्रेड्थ को लेट कर लिया बी और फिर लेंथ का रिलेशन लिखा in terms of b length का रिलेशन लिखा इन टर्म्स ऑफ़ बी क्या है? Length is twice of the breadth plus one बस समझे? ये किया। तो बस दोनों में इस तरह से आपने निकालना है। समझ आई इसकी? अब सेकंड पार्ट को देखते हैं। इन्होंने बोला the product of two consecutive positive integer is 306 we need to find the integer तो अगर हम लेट कर लेते हैं, एक इंटीजर x है तो कंसेक्यूटिव दूसरा क्या होगा? X प्लस वन यही होगा ना। एक x है, एक नौ है तो दूसरा क्या होगा? दस। या एक नौ है तो दूसरा आठ। ये हो सकता है पिछला या अगला, ठीक है। X प्लस वन एक x एक x प्लस वन सिंपल अब इसमें क्या दिया इन्होंने? इन दोनों का प्रोडक्ट किसके बराबर है? प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लाई करनी है इनको। X into x plus one किसके बराबर है? 306 बस बन गई quadratic equation x into x x square plus x minus three hundred six is equal to zero बन गई। तो टू कॉन्जिक्यूटिव नंबर को लेट कर लिया आपने, एक x है, दूसरा x प्लस वन है। ठीक है तो क्या बन गया? X square plus x minus three hundred six is equal to zero ठीक है, तो ये आपके पास quadratic इक्वेशन बन गई। थर्ड की इक्वेशन कैसे बनेंगी, इसमें आपको दिया है ना, Rohan's mother is 26 older than him. अभी क्या बोल रहा है ये, रोहन की मदर इज 26 ओल्डर देन हिम। अगर रोहन की एज एक्स है, रोहन की एज एक्स है तो उसकी मम्मी की कितनी होगी, एक्स प्लस 26, छब्बीस साल ही ज्यादा है ना बड़ी, तो मदर की कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस 26 ये हो जाएगी। या मदर की एक्स करोगे तो रोहन की एक्स माइनस 26 कर लेना, ऐसे कर सकते हैं। तो वन वेरिएबल में दोनों लिख ली स्टेटमेंट्स, ठीक है। इधर आपको ध्यान क्या रखना है, सिर्फ वेरिएबल एक ही करना है आपको, ठीक है, वेरिएबल दो नहीं कर सकते, वेरिएबल एक ही रखना है। अब देखो क्वेश्चन में आ जाओ, the product of their age is 3 years from now, 3 years from now, आज से 3 साल बाद, आज से 3 साल बाद, तो पहले 3 साल बाद चल जाओ, 3 इयर्स आगे चले जाओ, 3 इयर्स हैंस, ये प्रेजेंट कंडीशन बताई है ना उसने, Rohan's मदर इज, इज है 26 ओल्डर देन हिम, है ना, तो ये प्रेजेंट कंडीशन है। आप 3 इयर्स चले जाओ आगे, तो रोहन कितना हो जाएगा, रोहन हो जाएगा एक्स प्लस 3 साल का, और मदर कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस 29, तीन और मिला लो ना, 29 हो जाएगी, क्योंकि 3 साल बढ़ गया, ये भी 3 साल बढ़ जाएगी। अब इनकी प्रोडक्ट करनी है आपको, 3 साल बाद प्रोडक्ट बोला है उन्होंने, 3 साल बाद प्रोडक्ट करो तो ना। अब इसके पीछे रिलेशनशिप है, रिलेशनशिप क्या है, x plus three into x plus twenty nine, इन दोनों का प्रोडक्ट करोगे, इनकी दोनों के एजेस का प्रोडक्ट करोगे तो ये कितना आने वाला है आपके पास आएगा 360, ठीक है। अब देखो इनको सॉल्व करोगे, इनको मल्टीप्लाई करोगे एक दूसरे के साथ, x into x plus twenty nine और 3 से भी मल्टीप्लाई करोगे plus three into x plus twenty nine is equal to three sixty. अब देखो x into x, x square plus twenty nine x plus three into x, three x plus three into twenty nine कितना आ गया, ट्वेंटी सेवन सात छह आठ एटी सेवन, है ना, is equal to three sixty. अब देखो x square plus twenty nine plus three कितना हो जाएगा, thirty two x, thirty two x और एटी सेवन थ्री सिक्सटी को इधर लाओगे कितना आ जाएगा कि आपका नौ चौके छत्तीस तीन, two seventy three minus two seventy three is equal to zero. ये आ गया आपके पास quadratic इक्वेशन। इसको सॉल्व नहीं अभी करना है, सॉल्व हम करेंगे मिडिल टर्म स्प्लिटिंग, ये नेक्स्ट एक्सरसाइज में देखेंगे, ठीक है। फिर आप ये सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो दोबारा, इनकी वैल्यू भी निकाल सकते हैं एक्स की, मीन्स इनकी प्रेजेंट एज और मदर की एज निकालेंगे, ठीक है।
फोर्थ क्वेश्चन है, फोर्थ पार्ट है इसका। A train travels a distance of 480 kilometer at a uniform speed. If the speed had been 8 kilometer per hour less, then it would have taken 3 or more to cover the same distance. We need to find the speed of the train. देखो ये स्पीड वाला, स्पीड टाइम डिस्टेंस वाला क्वेश्चन है। तो सबसे पहले आप एक काम करो, स्पीड डिस्टेंस और टाइम के बीच में रिलेशन लिख लो। Speed is equal to distance upon time, ये होता है। अब आ जाओ इसके, देखो quadratic equation बनाते हुए आपने हमेशा ध्यान रखना है कि आपको वेरिएबल सिर्फ एक ही लेना, दूसरा वेरिएबल नहीं आने देना बीच में, ठीक है। तो पहले आप जो डाटा दिया है इन्होंने वो लिख लेते हैं। स्पीड, स्पीड निकालनी है आपको, स्पीड लेट कर लो एक्स किलोमीटर पर आवर। ये आपने स्पीड, ओरिजिनल ट्रेन की स्पीड कितनी है, एक्स किलोमीटर पर आवर। अब इसने डिस्टेंस कितना ट्रेवल करना है, इसके लिए डिस्टेंस करना 480 किलोमीटर, यही है ना, 480 किलोमीटर, ठीक है। तो इसके लिए टाइम कितना लगेगा इसका, तीनों चीजें निकाल लेते हैं, स्पीड डिस्टेंस टाइम। तो टाइम कितना लगेगा इसके लिए, टाइम लगेगा इसका, यार देखो time is equal to time इधर आ जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड। टाइम किसके बराबर आ जाएगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, और डिस्टेंस कितना आपका 480 अपॉन एक्स। ओके, ये आ गया। अगर एक्स ये यूनिफॉर्म स्पीड दी है वो एक्स है अगर, तो 480 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करना तो इतना टाइम लगेगा, ठीक है। अब इसने सिचुएशन दी है, सिचुएशन के हिसाब से चलो तो आपके पास quadratic equation बन जाएगी। अब सिचुएशन क्या बोला, if the speed had been 8 kilometre per hour less, मतलब आपकी एक्स किलोमीटर स्पीड लेट करके ये चीज कंडीशंस आई थी, अब स्पीड आपने कम करनी है, कितनी करनी है, न्यू स्पीड कितनी करनी है, न्यू स्पीड कर देनी है आपने x minus eight kilometre per hour, ऐसे कर लेंगे। फिर इन्होंने बोला कि आपके को टाइम कितना लगेगा, 3 घंटे ज्यादा लगेंगे, मीन्स सेम डिस्टेंस ट्रैवल करने के लिए 3 घंटे ज्यादा लगेंगे। पहला टाइम इतना लगा था ना एक्स के साथ, एक्स की स्पीड से चले इतना टाइम लगा था, अब 3 घंटे ज्यादा लगने हैं, मतलब न्यू टाइम, न्यू टाइम कितना 480 अपान एक्स, कितने घंटे, प्लस 3 और प्लस करो, इतना टाइम आपको लगेगा। ओके, इतना टाइम लगना किसके लिए, सेम डिस्टेंस, डिस्टेंस उतना ही है, डिस्टेंस कितना है आपका 480, 480 किलोमीटर को ट्रैवल करने के लिए आप इतना टाइम लगेगा इतनी स्पीड से, ठीक है। इस, इस स्पीड डिस्टेंस टाइम का रिलेशन लिख लो, डिस्टेंस डिस्टेंस किसके बराबर होगा? कोई भी लिख दो, speed is equal distance upon time या distance equal speed into time, कुछ भी लिख सकते हो आप इधर। वो किसके बराबर होगा? Distance is equal to speed into time. Distance कितना आ गया आपके पास? 480 है ना। New speed new time, speed कितनी आ गई? एक्स माइनस एट है ना, और न्यू टाइम कितना आ गया? 480 अपान एक्स प्लस थ्री। पहले तो इसी को सॉल्व कर लो आप, इसको सॉल्व कर लेना चाहिए था हमें यहीं पे। ये कितना आ जाएगा देखो, इसको मैं सॉल्व कर लेता हूं यहाँ पे। 480 प्लस थ्री एक्स अपान एक्स ये आ जाएगा, है ना। तो इसको मैं सीधे लिख लेता हूं इधर सॉल्व करके, plus three x upon x. Okay, अब दिस मल्टीप्लाई दिस, ये एक्स है, ये नीचे डिनोमिनेटर में है, ये एक्स इधर आ जाएगा, फोर एटी एक्स आ जाएगा इधर, सीधा आ जाएगा फोर एटी एक्स। ये आ गया x minus eight into four eighty plus three x. करो इसको मल्टीप्लाई इसके साथ, एक्स को four eighty plus three x से मल्टीप्लाई और माइनस एट को फिर से four eighty plus three x से मल्टीप्लाई। ठीक है, अब देखो ये कितना आ गया, four eighty x plus three x square minus four eighty into eight कितना आ गया, जीरो फोर सिक्स कैरी और फोर्टी, है ना, फोर जीरो फोर जीरो, आठ सौ का बत्ती, हाँ नहीं, इसको मल्टीप्लाई करो minus eight into four eighty, तो ये आ जाएगा आपके पास थ्री एट फोर जीरो। ठीक है, अब minus twenty four x is equal to four eighty x. देखो ये फोर एटी एक्स, ये फोर एटी एक्स कैंसिल हो जाएगा, पीछे क्या बच गया होगा, three x square minus three eight four zero minus twenty four x is equal to zero. तो quadratic equation बन गई आपके पास, क्या बनी, three x square minus twenty four x minus three eight four zero is equal to zero. This is the quadratic equation. जब इस quadratic equation के सोल्यूशन आप निकालोगे तो एक्स आपके पास आ जाएगा। We need to find the speed of the train, ये निकल जाएगी, कितना आ जाएगा ये, three x square minus twenty four x minus three eight four zero is equal to zero. अब इसको ध्यान से देखो, यहां से आप कुछ कॉमन भी ले सकते हो, यहां से कॉमन ले सकते हो, थ्री कॉमन निकल सकता है, यहां से थ्री कॉमन निकल सकता है, तो वो क्योंकि थ्री यहां से कॉमन निकालेंगे जीरो पॉइंट थ्री कर देंगे, फिर थ्री को उधर ले जाएंगे, जीरो पॉइंट थ्री जीरो हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये एक्स स्क्वायर, इससे थ्री कॉमन लोगे तो ये एट एक्स, और इससे भी थ्री कॉमन ले लो, मतलब थ्री से इसको डिवाइड करो, क्योंकि ये थ्री से हो जाएगा ना, eight four twelve plus three fifteen, fifteen three से डिवाइड हो जाए। करो इसको, थ्री वन जो थ्री एट, थ्री टू जो six, two twenty four, eight three जो one two eight zero is equal to zero. ठीक है, तो ये बन गया आपके पास। नहीं ऐसे भी रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे भी रख सकते हो। ठीक है, तो ये आपके पास बन गया quadratic equation. इसको जब हम सॉल्व करना सीखेंगे ना मिडिल टर्म स्प्लिट करके, तो फिर आप x की वैल्यू निकाल सकते हो। ठीक है, तो this is the quadratic equation, how to find the quadratic equation. अब ध्यान में क्या रखना होता है, जब भी आपको स्टेटमेंट दी है इसमें आपको ध्यान रखना कि दूसरा वेरिएबल नहीं आने देना। एक वेरिएबल को लेट कर लिया तो दूसरी टर्म्स को जो बाकी स्टेटमेंट्स हैं वो उसी में ही लेट करनी है आपको, उसी वेरिएबल्स में ही। ठीक है, तो इस तरह से इन बनेगी। ठीक है, फिर अगले एक्सरसाइज देखेंगे आप।